Welcome करता हूं दोस्तों एक और नई फ्रेश अपडेट के साथ। और इस वीडियो में हम बात करेंगे DD free dish की 81 e Auction से जुड़ी। जैसे कि आप सब जानते ही हैं कि DD free dish की 81 e Auction से जुड़ी हमने आप सभी को इंफॉर्मेशन दी थी कि प्रसार भारती की ओर से 81 e Auction की घोषणा कर दी गई है। तो फ्रेंड्स हम आपको बता दें कि प्रसार भारती की ओर से जो 81 e Auction की घोषणा की गई थी उसकी डेट 28 अगस्त 2024 रखी गई थी, जो कि आज रहने वाली है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे DD free dish के 81 e Auction से जुड़ी ही। लेकिन इस जानकारी को देने से पहले आज हम आप सभी से निवेदन करेंगे एक बच्ची के लिए जो कि मेरी ही रिलेटिव रहने वाली है, जिसको एक ऐसी बीमारी हुई है जिसके लिए 16 करोड़ रुपए का एक इंजेक्शन लगने वाला है। जी हाँ, 16 करोड़ रुपए का इस बच्ची को इंजेक्शन लगने वाला है। और ये बच्ची दिल्ली कांति नगर में रहती है, जो इस बच्ची को एक ऐसी प्रॉब्लम हुई है जिसके लिए 16 करोड़ रुपए का एक इंजेक्शन लगने वाला है। और मैं आप सभी से निवेदन करूंगा, अगर आप इस बच्ची की कुछ मदद कर सकते हैं, वो भी सिर्फ 16 रुपए से, तो फ्रेंड्स बिल्कुल बेझिझक करें, क्योंकि इस बच्ची को मैं जानता हूं और इस बच्ची को रियल में ही प्रॉब्लम है और ये कोई स्कैम नहीं है। अगर आप ये सोच रहे हो कि ये कोई स्कैम है तो फ्रेंड्स बिल्कुल भी स्कैम नहीं है। ये बच्ची वाकई में ही बीमार है और इस बच्ची को 14 महीने तक अगर ये इंजेक्शन नहीं लगा तो फ्रेंड्स ये बच्ची बच नहीं पाएगी। तो हम आपसे निवेदन करेंगे, अगर आपसे जो भी हेल्प इस बच्ची की हो सकती है तो फ्रेंड्स कर लीजिए, क्योंकि इस बच्ची को रियलिटी में ही प्रॉब्लम है। और अगर आप इसकी मदद करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स स्क्रीन पर आप क्यूआर कोड के माध्यम से इसकी मदद कर सकते हैं और आप इस बच्ची की बीमारी के बारे में जान सकते हैं इस वीडियो के माध्यम से, जो कि हमारी इस वीडियो में आप देख रहे हैं।
हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। तो मैं हूँ इस टाइम कांति नगर के अंदर। पहले आप इस बच्ची को देखो एक बार, दिखाना पास से एक बार बच्ची को लाके। इतनी मासूम सी बच्ची है, फूल सी माशाल्लाह, लेकिन इसको एक बीमारी है जिसका नाम है, क्या नाम है बीमारी का?
Spinal muscular atrophy.
ये बीमारी इस लड़की को है और मेरी भी बेटी है, मैं समझ सकता हूँ उनके ऊपर क्या बीती होगी। तकरीबन 16 करोड़ रुपए का इंजेक्शन है वो जो लड़की के लगेगा, सिर्फ 14 महीने का टाइम। तो हजार पाँच सौ, दो सौ, तीन सौ किसी से भी नहीं चाहिए, 16 रुपए पर बंदा दे दे प्लीज। और इस वीडियो को 1 करोड़ लोगों तक शेयर कर दें, बस मात्र 16 रुपए, किसी को भारी भी नहीं पड़ेगा, इस बच्ची की जान बच जाएगी।
वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं, शेयर करें।
इस बच्ची का इम्पैक्ट गुरु फाउंडेशन पे अकाउंट बना हुआ है, जिसका मैं स्कैनर और अकाउंट नंबर यहाँ पे स्क्रीन पर डाल रहा हूँ, वहां से आप लोग ज्यादा से ज्यादा दे सकते हैं। बाकी 16 रुपए बस दे दें, ज्यादा ना भी हो तो। और इस वीडियो को 1 करोड़ लोगों तक जरूर शेयर कर दें। Thank you.
तो फ्रेंड्स ये एक छोटी सी बच्ची है, अगर आप इसकी हेल्प कर सकते हैं तो फ्रेंड्स जरूर कीजिए। और क्यूआर कोड आपको स्क्रीन पर दिख ही रहा है, जिसके माध्यम से आप इस बच्ची की हेल्प कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हम आज की वीडियो के टॉपिक की ओर, जो कि DD free dish के 81 E Auction से जुड़ी है, जिसमें हम आपको बता दें कि आज 28 अगस्त 2024 है और DD Free Dish का 81 E Auction की प्रक्रिया आज होने वाली है। जी हां, DD Free Dish की 81 E Auction की प्रक्रिया आज होने वाली है, जो कि प्रसार भारती की ओर से आज इसकी डेट रखी गई थी। और फ्रेंड्स, अगर हम बात करें DD Free Dish के 81 E Auction में किस किस चैनल ने पार्टिसिपेट किया है, तो फ्रेंड्स इससे जुड़ी कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है। और वहीं बात करें ये E Auction कितने स्लॉट्स के लिए प्रसार भारती की ओर से रखी गई है, तो फ्रेंड्स हम आपको बता दें कि प्रसार भारती की ओर से ये E Auction सिर्फ 4 स्लॉट के लिए रखी गई थी। लेकिन वहीं बात करें एक और चैनल को लेकर, तो कल एक और चैनल DD Free Dish के MPEG 2 से रिमूव कर दिया गया है, जिसका नाम है पॉपुलर टीवी। तो फ्रेंड्स हो सकता है ये E Auction 5 स्लॉट्स के लिए प्रसार भारती की ओर से होने वाली हो या पॉपुलर टीवी एक बार फिर से DD Free Dish पर वापसी कर जाए। लेकिन अगर हम फिलहाल की बात करें तो फ्रेंड्स ये 4 स्लॉट्स के लिए तो कंफर्म है कि DD Free Dish की 81 E Auction होने जा रही है। तो फ्रेंड्स ये थी एक छोटी सी जानकारी जो कि आज की इस वीडियो में हमने आप सभी को दी। आप सबको ये जानकारी कैसे लगी आप हमें कमेंट्स में जरूर बताएं, और वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आज की वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।